हँए कि नमस्काइब डौकर्ट स्याम आपको में स्वागत है। दोस्तों आज कि स्वागत काफी यह च대gev के पत्री इसे बहुत पर्शान जिस से में लिल्ड है इसके नभत भी नुब पत्री हो गया फिशाब की रहिम ता रहा है जो कि गोड्र की पथरी को जड़ हो सकता है और हुर verf वह सकता है दोस्तों आये चलिए को बतांते हैं कुछ हो रहती है मेडिसीन के नाम जो कि उसको लेने से जल्द से जल्द पथरी जह हो सकता है को बताने हैं और नाम कि दवा है इसको लेने से पुराना सपुराना पथरी या तो गुर्दे हो या पृत के थैली में भी पथरी अगर है तो उसके भी काम करता है तो दोस्तों अगर इस्पेसली जो है कि लिनल इस्टोन या ब्लैडर इस्टोन कोई भी हो उस पर उसको पत्री को रिजाल्व कर देता है दोस्तों यह देखिए बहुत ही अच्छी दिकत्ष हो जैसे कि पिशाओ में जलन हो गया पेट में दर्द हो गया तो इस कंडीसर में दोस्तों अगर जिसको भी शिकाएज रहती है तो केवल बर्बेरिस वल्गिरिस क्यों जो लवा है उसको अगल लिया जाए तो दोस्तों मात्र पंद्र बेश दीन के अंदर जो है एक महनी के अंदर पत्री को डिजाल्व कर देगा और ठीक कर देगा तो दोस्तों देखिए किसी भी कंपनी के ले सकते हैं अगर मनलब बरविरिस क्यों होना चाहिए यह देख लीजेगा इसके लिखा है जो भी इसकी लिखा होना चाहिए दोस्तों यह दवा हो गया दूसरा दोस्तों पेटेट दवा है इंडरोजर्मन कंपनी का है इसमें भी कही दवाएं मिलाया गया है और कहीं दवार मिला करके जो है इसको पेटें त्यार किया गया है तो दोस्तों यह में है इसको 2 डखन सुबत भर साम 3 बार लेना है आपको और तो 15 15 अजयाitel पानी के साथ 3 बार सुबत भर साम 3 बार पीना है दोस्तो इसको बीजो है कि 2डखन दोस्तों इसने ऍवर यो डखन है इससे 2डखन लेना है और आजक पानी उसे मिलाकर करके 10 अजया перकार निन्हां सचीन लोगों को भी जालन हो गुर्दी में पतरी हो प्लेडर में पतरी हो पहल को नेलिंप पतरी हो and the पत्री अगर रहता है तो उस कंडिशन में दोस्तों यह जो दवा आपको बताया है तो दवा बर्वीरिस वलगेरिस और निफ्रोलित केर शीरफ यह बहुत ही अच्छा है बहुत ही कारकर दवा है इसको यूज किया गया है और काफी से काफी पुराना पत्री जो है इसे डिज कि और चेल्व हो गया है ठीक हो गया है पाणों का रो व बात्री निकल भी आता है तो इसको जरूर्र जो है इस्तमाल करके देखें और निश्यत रूप से फाइदा रिम ढ невल्यांने से ठीक होगा गत दोस्तों इसको प्लीजalten कर लिजिए और इस्तमाल करके देखिए आपक झाल झाल